Good morning friends, this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों, पंचायतों से छीनेगा शिक्षकों की नियुक्ति का अधिकार। दोस्तों, बड़ी खबरें आ रही हैं, सातवां चरण से जुड़ी हुई है। दोस्तों, शिक्षक नियोजन की नियमावली में बड़े बदलाव की तैयारी है और पंचायतों से छिन जाएगा शिक्षक नियुक्ति का अधिकार। दोस्तों, ये बड़ी खबरें हैं और भी कई बदलाव होने जा रहे हैं। आइए देखते हैं विस्तार से। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग. ढाई लाख से अधिक शिक्षकों की बहाली होगी सातवें चरण में विभिन्न वर्गों में। दोस्तों, सातवें चरण में शिक्षक नियोजन की नियमावली में बड़ा बदलाव करने की तैयारी है। विभिन्न वर्गों के ढाई लाख से अधिक शिक्षकों के रिक्त पदों पर इस बार पंचायती राज्य संस्थाएं बहाली नहीं करेंगी। सरकार शिक्षक चयन प्रक्रिया से पंचायती राज की भूमिका को हटाने जा रही है। नियोजन प्रक्रिया को अंतिम रूप देने के लिए जिला स्तर पर केंद्रीकृत इकाई गठित की जाएगी। दोस्तों, इसका साफ साफ कहने का मतलब ये है कि पहले जो था वो शिक्षक की बहाली शिक्षा विभाग नहीं करती थी, बल्कि पंचायती राज ही करती थी, पंचायती राज के अधीन था दोस्तों। और इसीलिए सचिव का अहम रोल होता था आपके पंचायत में, और जो प्रखंड होते हैं उस प्रखंड में, में आपके पंचायती राज अधिकारी का अहम रोल होता था दोस्तों। और पंचायती राज विभाग के तरफ से ही शिक्षकों की बहाली करके और शिक्षा विभाग को सौंप दिया जाता था और शिक्षा विभाग आगे इनसे काम लेती थी अपने विद्यालयों में दोस्तों। लेकिन अब इसमें बड़ा बदलाव होने जा रहा है और पंचायती राज से ये अधिकार छीना जाएगा और शिक्षा विभाग ही शिक्षकों की नियुक्ति करेगी दोस्तों, और वो भी केंद्रीकृत ऑनलाइन और केंद्रीकृत साफ-साफ जिला स्तर पर केंद्रीकृत इकाई गठित की जाएगी। यही संस्था शिक्षक पद के लिए अनुशंसित अभ्यर्थियों की न केवल जिला स्तर पर काउंसलिंग करेगी बल्कि उन्हें नियुक्ति पत्र भी बांटेगी दोस्तों। पंचायत से लेकर के प्रखंड, मैं अपने कल लाइव में भी आप लोगों को बताया था दोस्तों, या तो ये जिम्मेवारी जो होगी वो बिहार एसएससी, बीएसएससी को दी जाएगी, बीपीएससी को दी जाएगी, अदरवाइज और नहीं तो शिक्षा विभाग ही एक संस्था बनाएगी, शिक्षा आयोग, और यही संस्था जो होगी वो शिक्षक के लिए जो और यही संस्था होगी दोस्तों जो शिक्षकों को नियुक्ति पत्र देने का काम करेगी करेगी। और नगरीय निकाय के दायरे में आने वाले सभी चयनित शिक्षकों को नियुक्ति पत्र जिला मुख्यालय से ही बांटे जाएंगे। देख लीजिए, जो नगर के अंतर्गत आएंगे उसे जिला मुख्यालय से ही दिया जाएगा। यह सारे तथ्य सातवें चरण के लिए शिक्षक नियोजन के लिए है दोस्तों।
यहाँ पे देखिए, इसी से जुड़ी एक और खबरें हैं कि क्या होगा बदलाव। सातवें चरण की नियोजन प्रक्रिया के लिए जिला स्तर पर एक केंद्रीयकृत इकाई बनाई जाएगी। यही संस्था अभ्यर्थियों के जिला स्तर पर न केवल काउंसलिंग करेगी बल्कि उन्हें नियुक्ति पत्र भी बांटेगी। दोस्तों, सबसे बड़ा बदलाव यह है कि चयन के लिए न तो लिखित परीक्षा होगी व न कोई साक्षात्कार लिया जाएगा। दोस्तों, ये बड़ी खबरें निकल कर के आ रही है। ये सारा चीज़ मैं कल आपको अपने लाइव सेशन में भी बताया हूँ कि कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी, कोई इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा। दोस्तों, नियमावली को राज्य सरकार के शीर्ष अफसरों की राय के लिए भेजी गई है। शीर्ष अफसरों की राय को विभागीय अफसरों की नियमावली बनाने वाली समिति समाहित कर नियमावली को अंतिम रूप देकर कैबिनेट को भेजेगी। दोस्तों, सातवें चरण में प्राथमिक चरण से उच्च माध्यमिक स्तर तक के शिक्षकों के नियोजन के लिए एक ही नियमावली तैयार की गई है। दोस्तों, ये बड़ी खबर है, यहाँ पे आप देख रहे हैं। सातवें चरण में प्राथमिक से लेकर के उच्च माध्यमिक स्तर तक के लिए एक ही नियमावली होगी। इससे पहले नियमावली अलग-अलग हुआ करती थी। शिक्षकों का चयन शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक अंकों के आधार पर होगा। इसके लिए फार्मूला तैयार कर लिया गया है। बहुत हद तक चांसेज है दोस्तों कि सिक्सटी इस टू फोर्टी को लागू कर दिया जाएगा। चयन प्रक्रिया में लिखित और साक्षात्कार नहीं होगा। चयन के लिए लिखित परीक्षा नहीं होगी और साक्षात्कार भी नहीं होगा। हालांकि चयन करने वाली एजेंसी के तीन विकल्प सुझाए गए हैं। इसके लिए बिहार लोक सेवा आयोग, कर्मचारी चयन आयोग और बिहार तकनीकी सेवा आयोग में से किसी एक एजेंसी का चयन किया जाना है। सातवें चरण में शिक्षकों की कैटेगरी वही रखी गई है। दोस्तों देख लीजिए, यहाँ पे तीन, तीन संस्थाएं हैं, तीन एजेंसियां हैं जिसका चयन किया गया है, बिहार लोक सेवा आयोग का, कर्मचारी चयन आयोग का और बिहार तकनीकी सेवा आयोग का। दोस्तों एक साथ प्राथमिक से लेकर के इंटर व शारीरिक शिक्षक, लाइब्रेरियन और कंप्यूटर शिक्षकों की होगी बहाली। इस बार प्राथमिक, माध्य, माध्यमिक, उच्चतर माध्यमिक शिक्षकों, शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य सेवाएं, प्रयोगशाला सहायक, पुस्तकालय अध्यक्ष, कंप्यूटर शिक्षक सहित सभी की वैकेंसी एक साथ निकाली जाएगी। इनकी नियुक्ति का शेड्यूल एक ही समय अवधि में रहेगा। सभी को जिला संवर्ग में रखा जाएगा। नियुक्ति चॉइस के आधार पर की जाएगी। दोस्तों ये बड़ी खबरें निकल करके आ रही है, बड़ी खबरें निकल करके आ रही है दोस्तों सातवें चरण को लेकर के। हालांकि अभी नियमावली नहीं आई है। जब तक नियमावली नहीं आती है किसी पर मुहर लगाना अतिशयोक्ति होगी। इस वीडियो में तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप SUN 7H के साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है तो प्लीज़ चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।